हेलो फेंट्स वेलकम टू एकॉमर्स भाई सुक्ला क्लासिस आएम अरभव एंटिटोरियल ओन डीबी एलसी तो डीबी एलसी के बारे में आज बढ़ेंगे कंपली टॉपिक जो होगा वो हिंदी और इंग्लीस में होगा तो चलिए शुरू करते हैं आज का टीटोरियल लेट इसमें हैं डेटावेस इनिशियल स्टडी डेटावेस डिजाइन इंप्लीमेंटेशन एंड लोडिग टैस्टिंग एंड एविलिएशिन ऑपरेशन और फिर आता है लाजट में मेंटेनस एविलिएशन तो इन फेजिस को हम भी डिस्रिप्शन फॉर्मिट में हिंदी में और सिंपल लेंगजिस में समझेंगे बित अगजांपल के साथ कि ये वरक क्या है इसके फेज़िस और एक्सिन प्लान क्या है चले देखते हैं फिस्ट है हमारा डेटावेस इनिशियल इस्टेडी जो कि हमारा फिर्स्ट पॉइंट था तो यहां डेटावेस का सबसे पहला और महत्वपूर फेज होता है इस फेज में designer company के अंदर जो मौजूदा system में के operation की जास करता है और या निर्धारित करता है कि क्यों और कैसे system fail हुआ है database initial study का उद्देश से निम्ना है company के इस्तेती का distillation करना इनिके analysis करना समस्याओं और बाधाओं को परिभाशित करना और देश्यों को परिभाशित करना सेकेंड है database design यहाँ फेज जो है वो DBLC का सबसे critical phase होता है इस फेज में logical और physical दोनों प्रकार का एक design किया जाता है logical design में conceptual model का एक निर्माड किया जाता है और एक conceptual model आम तोर पर ER model होता है जो कि database की field tables और primary key को दर्शाता है और यहाँ भी देखता है कि tables एक दुसरे के किस प्रकार संब्दित है physical design का सिर्फ एक goal होता है database की समता को बढ़ाना अर्थत performance को बढ़ाना थर्ड है implementation and loading इस phase में ER diagram में बनाई गई tables को SQL statement में convert किया जाता है और इस stage में तीन steps होते है DBMS को install किया जाता है implementation and loading phase में database को create किया जाता है इसी phase में और database को load और convert भी किया जाता है same phase में fourth number पे आता हमारा testing and evaluation testing database की quality को ensure करता है जिसे कि risk को कम किया जाता है testing के first step में database को test किया जाता है जिससे कि data के integrity और security को maintain किया सके database testing में हमें password security data encryption आधी को check करने की अवशकता होती है जब database और application programs को create कर दिया जाता है तथा उसकी testing में पूर्ण कर दिया जाती है तब हम उनको evaluate यानि कि मोल्यांकित किया जाता है six point है मेंटेनेंस मेंटेनेंस ये लास्ट पॉइंट है maintenance monitoring and modification तो यहाँ डीवी अलसी का अंतिम फेज होता है निके लास्ट फेज होता है इस फेज में database को maintain monitor और modify किया जाता है जब system बनके तयार हो जाता है और user उसका यूज करना शुरू कर देते हैं तब जो problems आती हैं उनको time to time system हल करना होता है user requirement के इसाब से database को modify करना पड़ता है इसमें database का बेक भी लेना इसमें सामिल किया गया है तो dblc को समझने में आसानी हुए होगे simple languages में अगर ऐसे वीडियो से हमें सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को हिट करें बल आइकन को like करें हमें थोड़ा encourage करने के लिए ऐसे वीडियो को बनाने के लिए सेर करें में दोस्तों साथ कमिट करें का कुछ भी समझ में नाया हो सब्सक्राइब करने ना भूलें हमारे चैनल को हमीशा अपडेट एने के लिए